नमस्कार सिवार उसपेस नीज में अपकार सुआगत है बीदे रविवार को पिहार सरकार के ग्रहविभाग ने एक नोटिफिकेशन जारी करके खलबली मचा दी बिहार सरकार के ग्रहविभाग द्वारा जारी नोटिफिकेशन में coconut बैच के IPS अक्सर राजविंदर सिंग भट्टी को बिहार पुलिस का नया DGP न्यूक्त किया जाएगा जबकि 1989 बैच के IPS अफसर आलोग उनसे सीनियर है फिर भी उनसे एक बैच जूनियर IPS अफसर राजविंदर सिंग भट्टी को बिहार के मुख्य मंत्री नितिश कुमार ने बिहार का नया DGP न्यूक्त किया है वजह साफ है बिहार में फिलहाल चल रही law and order की समस्या जिसमें राज्य में हर जगे लूट, मारपी, चोरी, डकैती और मर्डर की घटनाएं आईविन होनी है साथ ही बिहार पुलिस शरापन्दी को राज्य में पूरी तरीके से लागू करवाने में नाकाम रही है भट्टी वर्तमान पद्धारी S के सिंगल का पद्धार ग्रहन करेंगे जिंका कारेकाल सोमवार को समाप्थ हो रहा है भट्टी का बिहार में लंबा कारे काल रहा SP के अलावा उन्होंने सहायक, पुलिस अधिक्षक, सिटी SP पटना, SP जहानाबाद, गोपाल गंज, सिवान, पुर्णिया, महा निरिक्षक, IG पटना जोन, IG सुरक्षा, संयुक निदेशक के रूप में काम किया है राजविंदर सिंग भट्टी फिलहाल में सीमा सुरक्षा बल में असिस्टेंट डायरेक्टर जनरल इस्टन कमांड के पट पर तैनाथ थे बिहार सरकार की दूरा नोटिफिकेशन जारी होने के तुरत बाद सीमा सुरक्षा बल से रिलीव होकर सोमवार को शाम को ही पटना पहुँच चुके हैं और उन्होंने आज सुबा बिहार पुलिस के नए डीजीपी के के रूप में पदभार जहन कर लिया है 1992 के IPS अधिकारी राद बिंदर सिंग भट्टी के छवी एक सक्ट IPS अधिकारी के रूप में रही है उन्होंने सिवान जिले में SP रहते हुए जिले में ततकाल बाहुबली सांसत शाबुद्दीन को सिवान में रहते हुए उनके दिल्ली अवास से एक महिला कॉंस्टेबल से गिरफतार करवाया था तब ही से भट्टी चर्चा में आये थे और नितीश कुमार के चहेते बन गए थे क्योंकि उसी समय 2005 के चुनाओं के नतीजों में नितीश कुमार को बहुमत मिली थी और वह मुख्यमंत्री बन गए थे हाला कि जब भट्टी ने शाबुद्दीन को गिरफतार करवाय था तब बिहार में राश्पती शाशन लागू था ऐसा नहीं था कि भट्टी से पहले शाबुद्दीन को किसी ने गिरफतार करने की कोशिश नहीं की भट्टी से पहले सिवान के तक कालीन स्पी रत्न संजय और डीम सीके अनिल ने कोशिश की थी जिसमें गोली बारी भी हुई थी लेकिन काम्याबी नहीं मिली फिलहाल स्पी में इंस्पेक्टर जनरल पद पर तैनाध है वैसे भट्टी के लिए ये सफर इतना असान नहीं है क्योंकि बीते कुछ जिरो में छपरा सहित कई जिलों में जहरीली शराब की वज़े से कई लोगों की मौत हो गई नितीज सरकार में सहयोगी आरजडी के रूप में विधायक रंधीर सिंग ने जहरीली शराब कांड में देर सो से अधिक लोगों की मौत का दावा किया है इसका कोफी देए नहीं हम दो तो आप थोड़ा लेट पहुंचे हैं हमने पहले ही कहा है कि मरने वालों का संक्या 1.500 से ज्यादा है और सरकार के तरफ से कुई नहीं आया इसका क्या मतलब हम खुच सरकार के साथ हम गया है वहां का स्थानिये बिधायक के दार नाज सिंग जी गया है जनक सिंग पूर्व ये मुंदिर का यादों वहां के राज़त के पूर्व बिधायक है तरिया चेत्र में इसवापुप्रकन में जहां भी मौत हुआ शिसवाँ हो या आपको अटावली हो महुली हो हर जगा वो गया है जो भी राज़त के लोग हैं यहां पर बिधायक हैं पूर्व बिधायक हैं वो लगे हुए हैं और आगे सरकार के पास हम लोग अपना मांग सब्सक्राइब मजबूती के साथ बात रखेंगे जो भी उस पर करना होगा सरकार के तरफ से किया जाएगा